नमस्कार दोस्तों, Employee Khabar YouTube चैनल की इस नई वीडियो में आप सभी दोस्तों का फिर सेख बरस वागत हैं दोस्तों, आज का ये वीडियो सभी EPS 95 पेंसन धारक, सभी EPS 4 सस्क्राइबर्स और उन सभी के लिए यहाँ पर बहुत ही इंप्रेंट होने वाला है यहाँ पर minimum pension 7500 के लिए जो है वेट कर रहे है और यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के जो higher pension के तरब से जो विकल्प दिया गया है higher pension के इसाब से जो pension यहाँ पर EPS 95 pension करमचारियों को मिलनी चाहिए उसका जो इंतजार कर रहे है उन लोगों के लिए यहाँ पर बहुत ही important है कई लोगों को यहाँ पर मानना है कि जो EPS के तरब से यहाँ पर जो higher pension के ऊपर जो review petition तायर की गई है यहाँ कहे कर कि भाई EPS के पास फंड की कमी है तो किस तरह से यहाँ पर EPS पास फंड है नहीं है यह भी सारा किलियर हो जाएगा किस तरह से आपको 7500 plus DA नियुनतम pension आपको यहाँ पर मिलेगी यह भी पूरा calculation करके हम यहाँ पर बताएंगे साथ ही यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो minimum pension, higher pension को लेकर यहाँ पर बात कही गई है कि यहाँ पर करमचारियों को उनकी आखरी salary के हिसाब से यहाँ पर higher pension मिलनी चाहिए यहाँ पर संभव है, मिलना संभव है और उसका भी calculation यहाँ पर आपको सारा करके दिखाएंगे साथ ही यहाँ पर कुछ लोगों की यह डाउट्स है कि यहाँ पर NAC राष्टी संगर समिती की तरफ से जो है अंदोलन वो देरी से किये जा रहे है जैसे कि अभी CBT की मिटिंग हुई वहाँ पर तेज अंदोलन होना चाहिए था तो वहाँ तेज अंदोलन क्यों नहीं हुआ दूसरी चीज यहाँ पर साथ दिसंबर को NAC राष्टी संगर समिती की तरफ से यहाँ पर एक बड़ा अंदोलन दिल्ली में रखा गया यह काफी देर यहाँ पर कर रहे है दो से तीन महीने का समय यहाँ पर दिया गया है तो यह समय क्यों दिया गया है इस तरह के कई सवालों के चवाब आपको आज के स्वीडियो में मिलने वाले हैं साथ ही यहां पर main हमारा आज के वीडियो का focus है कि यहां पर किस तरह से आपको 7500 प्लस DA निउंतम pension मिलेगी और higher pension के उपर जो यहां पर Supreme Court ने order दिया है कि आपके आखरी वेतन के हिसाब से आपको higher pension मिलेगी वो किस तरह से यहां पर मिलेगी यह calculate करके हम आज के इस वीडियो म हर एक विक्ति कम से कम अपने दस लोगों के साथ सेयर जरूर कीजीगा ताकि उनको पूरा केल्कुलेशन पता चल जाए कि 7500 प्लस टीए और जो हायर पेंशन का है विकल्प यहाँ पर सुप्रिम कोर्ट ने दिया है वो किस तरह से किल्कुलेट होकर और किस तरह से उनको यहाँ पर मिलेगा इप्योप पकपास कितना फंड है और उस फंड का किस तरह से उपियोग करके यहाँ पेंशन आपको मिलने वाली है एनसी राश्टी संगर समिती के अध्यक्छा माननी है कमांडर असोख रावज जी के तरफ से यह पूरा केलकुलेशन यहाँ पर पांच पेच का केलकुलेशन तयार करके यहाँ पर जो है माननी है प्रधान मंत्री, माननी है मुख्य मंत्री, माननी है जो वित्त मंत्री है और स सबी CBT मेंबर्स के सदस्यों को यहां पर भेज दिया गया है तो इसी के अकॉर्डिंग जो है आज का हमारे वीडियो है आपसे बार बार निवेदन है कि वीडियो को जो है बिल्कुल अधिक से अधिक से शेयर कीजेगा आपका फिस्बूक ट्यूटर इंस्टेग्राम जहां पर भी आपका अकॉंट है वाटसप है वहां जो अधिक से अधिक लोगों को सेयर कीजेगा ताके हर लोगों को जो है इसके केल्कुलेशन के बारे में पता चल जाए और उनको यह समझ में आ जाए कि किस तरह से उनको जो है 7500 प्लस डी और हायर प्रेंसन यहां पर मिल सकती है और अधिक से अधिक लोग जो है यहां पर जागरूख हो और ओभी यहां पर इस अंदुलन में भाग ले और अपनी मांगों के लिए जो है द्रड होकर यहां पर अपनी मांग करे तो चल यह वीडियो में आगे बढ़ते के बाद आपको जो है EPS 95 Pensioners को किस तरह मिलेगी 7500 प्लस डी और हायर पेंसन जो सुप्रीम कोट की तरफ से यहां पर कही गई है यह आपको किलियरली यहां पर समझ आ जाएगा तो दोस्तों चलिए वीडियो को सुरू करते हैं वीडियो को सुरू करने से पहले कुछ इसकी बेसिक बातें यहां पर जान लेते हैं कि किस तरह से जो है यह सारी प्रक्रिया यहां पर सुरू ही तो राश्टी संगर समिती NSE की ओर से माननी सभी CVT मेंबर्स प्रधानमंत्री वित्तमंत्री व एपफो कारेलाय के नाम एक प्रपत्र जो कि प्रपत्र संख्या 2008 है लिखा गया है जिसे समीती के अध्यक्ष राश्टी अध्यक्ष मानने कमांडर असुक राउट जी ने EPS 95 पेंसनर्स को किस तरह से 7500 रुपए प्रती महिने और साथ ही डिये भी करमचारियों को यहां पर मिल सकता है और कैसे सुप्रेम कोट के आदिस अनुसार करमचारियों को हैर पेंसन उच्च पेंसन का लाब यहां पर मिल सकता है यह सब विस्तार से बताया है असुक राउट जी ने कहा कि राश्टी संगर समीती NAC हमेशा से ही इस तत्यका जो है वकालत करते रही है कि नियुंतन पेंसन में व्रद्धी का समाधान और उपलब्द संसादनों के भीतर ही सुप्रीम कोर्ट के अधिसा अनुसार हायर पेंसन उच्च पेंसन को लागू किया जा सकता है इस संबंद में राश्टी संगर समीती की ओर से मानिय प्रमोज जी अवस्थी के साथ में NAC राश्टी संगर समीती के उपाध्यक्ष की तरप से 9 अगस्त 2019 को मानिय श्रम मंत जी के बरेली आफिस पर जो है बात हुई थी और इसके बात जो है उनके आधिसा अनुसार यहां पर जनरल सेकरोटरी विरंदर सिंग के साथ स्रीमती आनिता त्रिपाटी जी की बठक 13 अगस्त 2019 को इसी मुद्दे को लेकर यहां पर हुई है आगे श्री असोक रावत जी न पेंसन को लेकर एक विवारिक समाधान यह वह भी यहां पर जो है तयार किया गया है यह और बी क्या है हम आपको यहां पर आगे बताने वाले हैं और इसे माननी सभी CBT मेंबर इस्प्रदान मंत्री वित्त मंत्री EP भोकारले को सौपते हुए हमें खुसी वा आसा है कि आप जो है इस पर विचार जरूर करेंगे और पेंसन धारकों को लाबनवित करेंगे तो क्या है यहां पर हायर पेंसन नियुन्तम पेंसन को लेकर 7500 प्लस डिये के लिए प्रस्ताव की कुछ मुख्य विसेस्ता है कुछ विसेस्ताव यहां पर जो है पेस की गई है NAC राष्ट के लिए जीने में मदद करेंगे तो यहाँ पर कुछ पॉइंट यहाँ पर एनसी रष्टी संगर संभीती के तरफ से दी गए है कि सरकार का जो वरतमान में योगदान यानि कि 15,000 की सीलिंग की राजसी के उपर यहाँ पर 1.6% 1.16% जो यहाँ पर सरकार का कंस्ट्रिबूशन होता है उससे जो है बढ़ाने के आओ सकता नहीं है क्योंकि करमचारियों का उससे बढ़ाने से यहाँ पर कोई लाब नहीं होता है यादा करमचारी और EDLI वे को सरकार के वरतमान योगदान यानि कि 1.16% के साथ सकती से जो है प्रतिबंदित किया जाना चाहिए इसका भी जो है बहुत ही कम करमचारियों को जो है लाब मिलता है पेंसन पंड में योगदान करने वाले करमचारियों को वास्तिविक वेतन पर 8.33% की अनुमती दी जानी चाहिए जो की अनुलगन की गन्ना में दिखाया गया है आगे गन्ना में दिखाया गया है करमचारियों को जो है उनकी वास्तिविक वेतन के हिसाब से 8.33% की यहां पर अनुमती प्रदान करनी चाहिए दोनों मागे यानि की वास्तिविक वेतन पर higher pension और नियुनतम pension दोनों में से एक विकल्प यहाँ पर करमचारियों के लिए पेस किया जाए यदि करमचारी चाहे तो वह 7500 प्लस डिये का जो है नियुनतम वेतन का विकल्प चुन ले या तो फिर higher pension का विकल्प चुन ले ऐसा प्रस्ताव यहाँ पर दिया गया है संगठन के द्वारा दी गई समिक्षाओं से पता चला है कि बहुत कम pension भी होगी यहाँ पर higher pension का विकल्प चुनते हैं वरतमान में तो बहुत ही कम pension करमचारी ऐसे हैं जिन्होंने higher pension का विकल्प चुन के रखा था क्योंकि यह DA की पेसकस नहीं करता है इसमें DA समाई पर बढ़ता या कम होता नहीं है जैसे मांगाई भतता बढ़ता है जबकि नियुनतम pension में DA की पेसकस होती है और DA के बरावर रासी नियुनतम pension में सामिल हो सकती है जिस तरह मूली योजना में प्रावधान है और हमारी च परसों के लिए भारी कमी की जा रही है जो आगे जो है चलकर स्वास्थ है पेंसन कोस के योगदान देगा EPS 95 पेंसन योजिना के सदस्य बढ़ाने की परयाप्त गुंजाई से वरतमान में 6 करोड सक्री योगदान करता सदस्यों की संख्या है और इन्हें जो है संबंदित समुहों के द्वारा प्रचार प्रसार और अधिक बढ़ाया जा सकता है जहां पर हमारा संगठन एन प्रयासों को भी भाग लेने के लिए प्रतिबद्ध है यदि सरकार को ऐसा कदम उठाना चाहती है कि EPS 95 पेंसन धारगों की सदस्यता और बढ़े ये लोग जो है 6 करोड वरतमान में जो है इनका और जादा यहां पर जो है कंस्ट्रिबूसन हो ताकि योजना अच्छे से चले तो इसके लिए भी EPS 95 पेंसन धारग और NAC रष्टी संगर समीती प्रयाज भरपूर करेगी ऐसा इनोंने काहा है आगे लिखते हैं कि वरतमान फंड प्रबंदर्क जो की संतोजनक है उसे आगे और बहतर बनाया जाना चाहिए ताकि फंड को कोई नुकसान नहों यदि आवश्चता हो तो यहां पर सरकार के द्वारा बहतर बनाया जा सकता है और अन्य फंड के मामले में इसमें चार प्रज़त का योगदान किया जा सकता है अब आते हैं हमारे मूल टॉपिक के उपर ये तो बात यहां पर हुई कि एनेसी रष्टी संगर संभीती ने जो सजेसन यहां पर दी है कि कुछ इस तरह के जो है बतलाव करके यहां पर इस जो है योजना को और अच्छा और मजबुत बनाया सकता है अब मूल बात आती है कि EPS 95 Pension 7500 प्लस DA का जो फार्मूला यहां पर मानिये कमांडर असोक राओजी और एनेसी रष्टी संगर समिती की तरफ से बताया गया है और सभी CBT मेंबर्स और वित्मंत्री को यहां पर भेजा गया है उसके तहत यहां पर नियुनतम पेंसन और हायर पेंसन किस तरह से मिलेगी उसके हिसाब से EPS 95 पेंसन योजदा के तहद काम करने वाले करमचारियों की कुल संख्या यहाँ पर 19,33,99,860 ऐसे करमचारी है जिनोंने EPS यहाँ पर EPS में अपना खाता खुलवाया इसमें जे कई के खाते बंद हो चुके होंगे कई ऐसे होंगे जो अपना contribution कर रहे है कई ऐसे होंगे जो contribution नहीं कर रहे है मतलब कुल मिलाकर अभी तक यहाँ पर EPS के पास इतने खातों का यहाँ पर नाम है कि इतने खाते खुले गए है अब pension की और योगदान करने वाले करमचारियों के कुल संख्या मतलब अभी EPS में जो सक्रिय खाते है वो है 6 करोड खाते हैं यहाँ पर जो है अभी तक सक्रिय है 6 करोड खातों में से pension धारकों के कुल खाते हैं यहाँ पर 64,64,93,923 यानि कि लगबग जिने जो हैं 65,000,000 मान सकते हैं संपत्ति की बात करें तो 4,12,000 करोड रुपए यहाँ पर EPS के पास में जमाएं लावारिज धन की बात करें यानि कि ऐसा धन जो कि यहाँ पर करमचारियों के उप्योग में नहीं आ रहा है कुछ करमचारी जो कि यहाँ पर 6 मैने से पहले अपनी जोब शोड़ देते हैं उसे आप जो है देख सकते हैं तो इस तरह की संपत्ति यहाँ पर EPS के पास 57,000 करोड रुपए है तो इस तरह से कुल संपत्ति यहाँ पर EPS के पास वरतमान में है 4,12,000 करोड रुपए प्लस 57,000 करोड रुपए यानि कि आज के कुल संपत्ति और लावारिश संपत्ति मिलाकर 4,69,000 करोड रुपई EPO के पास में अभी सेफ रखे हुए है अब पेंसन फंड में मौझूदा नियमित आमदानी की बात करें तो 6,000 करोड यहां पर 6,000 करोड करमचारियों का सक्रिय खाता है जो की प्रती महीने यहां पर 1250 रुपई का कंस्ट्रिबूशन कर रहे है 2014 के बाद में 2014 के पहले यहां कम होता था 2014 के बाद में यहां अधिक्तम कंस्ट्रिबूशन जो है 1250 रुपई हो गया है तो EPO के पास कुल कितनी संपत्ती है मतलब सक्रिय संपत्ती और पहले की संपत्ती मिला दिया जाए तो पॉइंट नमबर 3 और पॉइंट नमबर 4 को यहां पर जोड़ दिया जाएगा पॉइंट नमबर 3 यानि कि पहले की कुल संपत्ती 4,69,000 करोड रुपए और अभी की जो आमदानी वाली संपत्ती है तो यह हुई 90,000 करोड रुपए तो इस तरह से 5,69,000 करोड रुपए यहां पर EPO के पास से कुल संपत्ती हो गई अब मौजुदा संपत्ती पर वार्षिक ब्याज की बात करते हैं यहां पर हम मांनते है 14% प्रतिवर्स की हिसाब से के मान रहत है अब 14% के हिसाब से क्यों मान रहते हैं trends में ब्याज की ब्याज मलता है लेकिन यहां पर यहँदी share market की बात करे तो share market में 12% नियुनतम से लेकर 17-18% तक यहां पर आपको sayare market में ब्याज मिल जाता है तो इस हिसाब से यदि हम 17-18-18% को भी काउंट ने करते हैं नियुनतम 12 को भी काउंट ने करते हैं बीच का जो 14% मानते हैं तो उस हिसाब से यहाँ पर जो कुल संपत्ती है 5,69,000 करोड रुपए उस पर जो है 78,260 करोड रुपए का सालाना ब्याज यहाँ पर EPPO के पास आ रहा है अब इस ब्याज में से ही सभी pension धारगों को यहाँ पर pension EPPO को देनी है तो pension धारगों की कुल देए pension रासी पेंसन धारगों की मांग के हिसाब से 7500 प्लस डी ए तो 7500 तो इनकी जो है नेंतम पेंसन हो गई अब डी ए को मिला कर हम मान लेते हैं कि यहाँ पर करमचारियों को 10,000 रुपए प्रती करमचारी को यहाँ पर जो है मिलना चाहिए इस हिसाब से 65,000 करमचारी, 65,000 पेंसनर्स जिनकों की 10,000 रुपए प्रती महीने के हिसाब से 12 महीने तक देनी पड़ेगी तो इस हिसाफसे इनको करमचारियों को देना पड़ेगा 78,000 करोड रुपए तो यहाँ पर पेंशन धारकों की मांग यह दी मान ली जाती है 7500 प्लस डी ये उसके हिसाब से भी यहाँ पर जो है केवल 78,000 करोड रुपए पर साल का यहाँ पर E.P. फोको 65,000,000 पेंशन धारकों को देना पड़ेगा इसके बावजूद यहाँ पर भविश्य की जरूरुत को इलिए E.P. फोके पास 260 करोड रुपए इस प्याज में से ही बचता है पाइंट नंबर 5 और 6 के हिसाब से क्योंकि यहाँ पर मौजुदा संपत्ती पर जो है कुल प्याज देखा जाए तो 75,000 78,260 करोड रुपए का ब्याज यहाँ पर जो है E.P. फोक मिल रहा है और कुल यहाँ पर पेंसनर्स को जो देने वाला खर्चा है वो हो रहा है 78,000 करोड रुपए यानि कि 78,000 यदि 78,260 में से कम कर दिये जाए तो यहाँ पर कुल 260 करोड रुपए E.P. फोक के पास में यहाँ पर सेव रहेगा यदि करमचारियों की 7,500 प्लस डिये की मांग मान ले जाती है तब भी तो इस तरह से यहाँ पर जो है यहाँ मिनिमम पेंसन की जो मांग यहाँ पर करमचारी कर रहे है वो जो है आसानी से पूरी की जा सकती है तो इस हिसाब से पेंसन धारवकों की 7,500 प्लस डिये प्रती महीने की जो मांग है उसको जो है पूरा करने के बाद भी E.P. पास 260 करोड रुपे की सेश रासी यहाँ पर बच रही है तो यह तो हुआ फार्मूला A अब फार्मूला B की बात करते है फार्मूला B में नेउंतम पेंसन और हायर पेंसन दोनों ऐसे करमचारियों के लिए बात करते है वो फार्मूला A जो था वो केवल हमने नेउंतम पेंसन वाले करमचारियों के लिए बात की थी तो इसके हिसाब से यहाँ पस EPS 95 पेंसन योजना के तखत काम करने जाले करमचारियों की कुल संख्या 19,33,19,9,860 पेंसन में योगदान करने वाले कुल करमचारियों की संख्या 6 करोड जो की सक्री खाते अभी यहाँ पर EPS के पास है पेंसनरों की कुल संख्या 64,93,923 लगवग 65,000 इसे जो है माना जा सकता है तो आज के हिसाब से EPS के पास भंड की संपत्ती यहनि की EPS के पास कितना पैसा जमा है 4,12,000 करोड रुपए भी EPS के पास जमा है अभी तक का कुल जो है यहाँ पर करमचारियों की तरफ से कंस्ट्रिबूशन किया गया है उसको लेकर लावारिज धन की बात करें तो यहाँ पर EPS के पास लावारिज धन के रूप में 57,000 करोड रुपए यहाँ पर है और कुल संपत्ती की बात यदि करें तो यहाँ पर EPS के पास कुल संपत्ती है लावारिज धन दी मिला दिया जाए और उसमें जो है जो कुल पैसा यहाँ पर EPS भग पास 4,12,000 करोड रुपए जमा है उन दोनों को जोड दिया जाए तो 4,69,000 करोड यहाँ पर कुल EPS भग पास अभी जमा है अब पेंसन फंड में नियमित वार्षिक आमदानी की बात करें तो 2,70,000 करोड रुपए EPS भग पास जो है नियमित वार्षिक आमदानी होती है वो जो कल्कुलेशन था वो हमने पेंसन के उपर किया था अब यह जो है करमचारियों के लिए भी होगा वेतन पर कोई सीलिंग सीमा नहीं मानी है यहाँ पर जो कल्कुलेशन किया है हमने इसमें वेतन पर कोई सीमा नहीं मानी है अब यहाँ पर करमचारी का आउसत वेतन मानते हैं हम 45,000 रुपए 45,000 रुपए क्यों कि यदि कोई कर्मचारी यदि ceiling limit के उपर अपना higher pension का विकलब चुनता है तो उसे जो है 15,000 से उपर ही उसकी जो है basic payment होगी तब ही वह जो है अपना higher pension का विकलब भी चुनना चाहेगा यानि कि उसकी जो है कम से कम pension जादा ही होगी यहाँ पर कुछ कर्मचारी ऐसे है जिनको 90,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, वेतन मिलता है तो भी वह चाहेगा कि वह जो है higher pension का विकल्प यहां पर चुने तो उन कर्मचारियों को इसमें सामिल किया है जिनकी जो है वेतन 45,000 रुपई या उससे ज्यादा है तो minimum हमने यहां पर 45,000 रुपई लिया है अब 45,000 रुपई का 8.33% के हिसाब से 3,750 रुपई यहां पर कर्मचारियों को अपना जो है contribution करना होगा तो 6 करोड कर्मचारी जिनको जो है 3,750 रुपई के हिसाब से यदि 12 महीने contribution करना पड़े तो होता है 2,70,000 करोड रुपई यहां पर EPPO के पास 2,70,000 करोड रुपई pension fund में नियमेत वार्सिक आमदानी हो जाएगी यदि यह जो 15,000 रुपई की ceiling limit है यह हटा दी जाए तो क्योंकि यहां पर कुछ कर्मचारियों की वेतन जादा भी है कुछ की कम भी है तो इस हिसाब से यहां पर Everage यह दि माने तो यहां पर यह दि ceiling limit हटा दी जाए तो 2,70,000 करोड की यहां पर आमदानी EPPO के पास प्रती वर्स हो जाएगी अब कुल संपत्ती की बात करते हैं तो कुल संपत्ती पॉइंट नंबर 2 प्लस 3 पॉइंट नंबर 2 की कुल संपत्ती है 4,69,000 करोड रुपए पॉइंट नंबर 3 में कुल संपत्ती आई है 2,70,000 करोड तो इस तरह से कुल 40,000 करोड रुपए एपिपो के पास कोल संपत्ति यहां पर बनती है अब इस पर वारसीग ब्याज 14% के हिसाब से देखा जाए तो ब्याज यहां पर बलता है 1,3460 करोड रुपए यहां पर जो है वारसीग ब्याज यहां पर एपिपो को इस पैसे पर मिलेगा अब पेंसन दारागों की मांग के हिसाब से हायर पेंसन पर कुल खर्च कितना होगा 1560 करोड रुपए यहां पर केवल एदी हायर पेंसन यहां पर एपिपो लागू करता है उन करमचारियों के लिए जो हायर पेंसन का विकल्प चुनना चाहते है तो उस पर जो है कुल खर्च साल रुपए जो है खर्च होगा यहां किस हिसाब से होगा यहां मानते है कि केवल 10% करमचारी ही हायर पेंसन या उच्च पेंसन का विकल्प चुनेंगे क्यों कि करमचारी की यदि मूल वेतन जो है 30-35,000 या 40,000 रुपए से जादा है यदि करमचारी के पास उतनी सेविंग हो रही है तो ही वह हायर पेंसन का विकल्प चुनना चाहेगा विकल्प या पर चुनेंगे तो यदि 65,000,000 करमचारी का 10% निकाला जाए तो 65,000 पेंसनर्स हुए अब 65,000 पेंसनर्स जो कि इनकी वेतन हमने यहां पर मानी है 45,000 रुपए तो 45,000 रुपए वेतन जो सर्विस करेंगे 30 साल तक यहां पर अधिक्तम सर्विस यहां पर 35 साल भी होती है लेकिन कुछ करमचारी 25 साल में भी कुछ 28 साल में भी छोड़ देते है तो इससाब से हमने यहां पर बीच का लिया है 30 साल तो इससाब से 45,000 रुपए आपकी बेसिक पेंसनर्स हुई आपने 30 साल तक यहां पर जो है सर्विस की और उसमें डिवाइड इट किया 70 का तो आपका जो है यहां पर 20,000 रुपए प्रती महिने हायर पेंसन के हिसाब से पेंसन पनती है यदि करमचारी की बात करें आज की तो जिस हिसाब से सुप्रिम कोर्ट कहना चाहता है इस हिसाब से 65,000 जो करमचारी यानि की 65,000 करमचारी का 10% 65,000 करमचारी यदि 20,000 रुपए प्रती महिने यहां पर पेंसन लेते है पारा महिने तक तो उनको जो 1560 करोड रुपए यहां पर जो है ईपीपो को खर्च उन करमचारी योपर करना पड़ेगा जो की हायर पेंसन का विकल्प चुनना चाहते है अब बचे हुए 64,000,000 पेंसन धारक जो की मिनिमम पेंसन का विकल्प चुनना चाहते है उन पर सालाना खर्च कितना होगा उन पर सालाना खर्च होगा 87,220 करोड रुपए कैसे उनको जो है मिनिमम पेंसन यानि की नियुनतम पेंसन उनको देनी पड़ेगी 7,500 प्लस डिये तो टोटल हम मान लेते हैं डिये और 7,500 मिला के 10,000 लगपग होगा तो दस हजार कुनित 64,000,35,000 करमचारी ऐसे जो कि नियुनतम पेंसन का विकल प चुन रहे है basic plus da यहाँ पर e-people को देना पड़ेगा तो ऐसे 64,35,000 कर्मचारियों को 12 महिने तक यहाँ पर 10,000 रुपई देना पड़ेगा यानि कि 77,220 करोल यहाँ पर ऐसे कर्मचारियों के उपर e-people को खर्च करना पड़ेगा तो यहाँ पर कुल मिलाकर minimum pension यानि कि निउन्तम pension और higher pension जोदी उच्च pension का यहाँ पर कुछ कर्मचारी जो higher pension का विकलब चुनेंगे कुछ कर्मचारी जो निउन्तम pension का विकलब चुनेंगे ऐसे में कुल मिलाकर जो सालाना खर्चा होगा वो होगा 78,780 करोड रुपए पाइंट नमबर 6 और 7 के हिसाब से पाइंट नमबर 6 जिनमे करमचारियों ने हायर पेंसन का विकल्प चुना जिनका हुआ 1560 करोड रुपए और पाइंट नमबर 7 जिसमें करमचारियों ने निन्तम पेंशन का विकल्ब चुना ऐसे करमचारी जिनका हुआ 77,220 करोड रुपए तो कुल मिलाकर यहां हुआ 78,780 करोड रुपए यहां पर E.P. भोगे सालाना खर्च हुए अब भविस्य के जरूरतों के लिए यहां पर भी E.P. भोगे पास 24,680 करोड रुपए से यह बचता है कैसे? पॉइंट नमबर पाँच और पॉइंट नमबर आट पर हम यहां पर जो है नजर डालते है पॉइंट नमबर पाँच जिसमें की 14 प्रतिस्यत प्याजदर के हिसाब से 1,3460 करोड रुपए E.P. पक पास ब्या जाता है हायर पेंसन देने के बाद भी और नियुंतम पेंसन देने के बाद भी तो राश्टी संगर समीती की ओर से इस तरह की गणना कर प्रस्ताव मानने सभी CBT मेंबर्स प्रधार मंतरी विंत मंतरी E.P. पकारलाय के नाम प्रपत्र संखे 2008 जो है लिक कर बता दी गई है और इस पर विचार करने के लिए एक महिने का समय दिया गया है यदि इसके बाद भी E.P. पो या सरकार की ओर से कोई कदम नहीं उठाया जाता है तो 7 दिसंबर 2019 को दिल्दे में रास्ता रुकवांदुलन और की घोसना यहां पर राष्टी संगर समीती एनेजी की ओर से कर दी गई है समीती के नियुनतम पेंशन और हायर पेंशन के प्रोपोजल पत्र की कॉपी जो है आप EmployeeCover.com के यहां पर जो लिंक पर इस लिंक पर क्लिक करके जो है पा सकते हैं तो दोस्तों यह किल्कुलेशन आपको कैसा लगा और इस किल्कुलेशन के हिसाब से आपको क्या लगता है कि आवास्तों में 7500 प्लस टीए और नियुनतम पेंशन और जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से हायर पेंशन का विकल पे यहां पर करमचारियों को देनी की बात कही ज सके कि वर्तमान में एप्यों पक पास कितना पैसा है और इसके हिसाब से जो है 7500 प्लस डीए नियुनतम पेंशन और हायर पेंशन जो है देना पॉसिबल हो सकता है तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में के जैसी जानकर इसाथ यह जानकर आपको कैसी लगी कमेंट्स करके दोस्तों उम्मिद करता हूँ आप एक लाइक प्रटन दबा कर और वीडियो को सेर करके हमें हमारे मैंनत का फॉल जरूर देंगे बिलते नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जाए हिंद जै भारत